अब दिको इस question में भी trick कोई नहीं थी पर अगर हम इसकी language को सही break कर पाए तो हमने एक interesting नई language को actually break करा तो it was a good question केवल इस reason से क्योंकि अब language change हो गई अब देखते हैं कैसे हमें अपकी बार दिया गया कि हमने कोई टॉस करा तो जो head आने की probability है वो हमें given थे की point 4 है और हमें दिया गया कि जो head आया वो आया 24 times तो question था कि बताओ कितनी बार कॉइन को हमने टॉस करा तो वो इस question में अपकी बार given ही नहीं था in fact वही question था तो हमें क्या करना चाहिए कि जब भी हमसे कुछ कहा जाए find करने को उसका नाम रख लेना चाहिए तो हमने मान लिया कि like the number of times the coin has been tossed is x, x मान लिया हमने number मतलब x क्या हो गया total events, required events क्या है, वो हमें की event थे 24 अगर मान लो coin toss करा गया होता 100 बार और head आता 24 बार तो head आने की probability क्या होती, 24 बाए 100 अब की बार देखो हमसे वो total number अब की बार हमें missing था इस question में, probability given थी हमें, तो हमें definition से नहीं हिलना चाहिए था हमें पोलना चाहिए था कि कि किसी भी event की probability होती है, वो होती है required events upon total events अब इस question में required events थो हमें given थे कि 24 है probability भी हमें given थे कि 0.4 है, total events missing थे, उसका नाम हमने x रख लिया तो required 24 upon total which was x, हमें given था कि बराबर है 0.4 के इस बात को बस हमने simply break करना था अब simply cross multiply करा हमने वहां से x आगया 24 by 0.4 अब इसको break कर पाने की हमें समझ है, 24 by x बराबर था 0.4 which is actually what, 4 upon 10 वहां से x बराबर आगया 240 by 4 which is 60 तो हमें मिल गया कि जो coin है उसको हमने toss करा था actually 60 बार अब देख इस question में थोड़ी सी manipulation हुई पर था ये पूरी तरह उसी बात की उपर based जो हमने पहले minute से सुली x आगया 60 मतलब coin को toss करा गया 60 बार अब 60 बार coin को toss करा गया, तो head कितनी बार आया था, 24 बार बाकी बारियों में क्या आया होगा actually tail, तो tail आया 60 minus 24 मतलब 36 बार तो अब tail आने की probability कितने निकलती फिर से same definition required events upon total events 36 by 60 which is 0.6 अब दो ही situations हो सकती थी, या तो head आय या फिर tail आय तो इन दोनों की probabilities का sum क्या बनता चाहिए था, 1 हमने वो add करके देखा, 0.6 और 0.4 दोनों का sum कितना आया 1, वही इस question में हमें कहा भी गया था कि prove करो इन questions की strategy actually इतने simple है, पर definition नहीं छोड़नी, उसके बाद वो हमें कोई भी question दें बिलकुल confusion में आये बिना बस उसको mention करो, लिख लिया करो ऐसे, फिर कभी confusion नहीं होती देखो, जैसी हमने लिखा, कि expression ये बनेगी, आगे दा question was actually so simple